हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे मूंगफली की गजक। जी हाँ, सर्दियाँ आने वाली हैं और जो ठंड में जो मूंगफली की गजक और डिफरेंट वैरायटीज़ की गजक खाने का मज़ा है वो बस किसी और सीज़न में है ही नहीं और हमें खानी भी नहीं चाहिए एक्चुअली, क्योंकि गुड़ और मूंगफली जो है वो सर्दियों में ही फ़ायदा देते हैं। तो अब बिना झिझक आप मीठा खा सकते हैं। इसीलिए आने वाले टाइम में हम ढेर सारी अलग अलग तरह की गजक बनाएँगे। तो सबसे पहले हम बनाएँगे मूंगफली की गजक, Peanut Chikki, जो सबकी ऑल टाइम फेवरेट है और मैं तो बचपन से खाती चली आ रही हूँ। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे डेढ़ सौ ग्राम मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली लेंगे हम और इसे हम रोस्ट करेंगे। आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रोस्ट करेंगे हम। और थोड़ी देर में आप देखेंगे इसे तकरीबन आठ से दस मिनट लगते हैं रोस्ट होने में। आप देखेंगे कि इसका छिलका अपने आप उतरने लग गया है और ये हल्का सा इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो it means कि हमारी जो मूंगफली है वो रोस्ट हो चुकी है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद आप इस तरह से हाथों से इसे क्रश करके देखेंगे कि इसका छिलका उतरने लग गया है। तो अब हम एक किचन टॉवल लेंगे और उसके ऊपर ये सारी मूंगफली निकाल लेंगे और इसे चारों तरफ से इकट्ठा करेंगे और बस इसको अच्छे से रब कर देंगे। ऐसा करने से इसका छिलका बहुत ही आसानी से उतर जाएगा और आपका घर भी गंदा नहीं होगा। और ये देखिए, जब हम इसे खोल के देखते हैं तो आप देखिए सारा छिलका इसका निकल गया है और ये बिल्कुल दाने एकदम अलग दिखाई दे रहे हैं। अब हम इस तरह की एक छन्नी लेंगे और इसके ऊपर ये सारे मूंगफली के दाने डाल देंगे। अगर आपके पास ऐसी छन्नी नहीं है तो आप प्लास्टिक की या स्टील की कोई भी छन्नी ले सकते हैं जिसमें हम आलू प्याज रखते हैं नॉर्मली। इस तरह से इसे छान लेंगे और देखिए सारे छिलके प्लेट में आ गए हैं। इसी तरह से हम डेढ़ सौ ग्राम गुड़ लेंगे और उसे किचन टॉवल पर रखेंगे और बस इसकी पिटाई करनी शुरू कर देंगे। <laughs> मतलब कि इसको हम अच्छे से पीस लेंगे ताकि ये बिल्कुल ही मतलब छोटे छोटे पीसेस में हो जाएगा, ये इवनली मेल्ट होगा और बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा। अब हम चकला बेलन दोनों पर देसी घी लगा लेंगे। इससे हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब चिक्की हम बनाते हैं तो बहुत जल्दी सेट हो जाती है, तो इसलिए हम ये तैयारी पहले से कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में एक छोटी चम्मच घी डालेंगे। अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम मेल्ट करेंगे। आप इसे हाई फ्लेम बिल्कुल ना करें क्योंकि जो गुड़ है वो बहुत जल्दी जल जाता है। और ये देखिए हमारा गुड़ मेल्ट होना शुरू हो गया है। इसका फ्लेम हम लो या मीडियम ही रखेंगे। अब एकदम अच्छे से मेल्ट हो चुका है तो अब फ्लेम बिल्कुल लो कर दें। और अब हम इसे चेक करेंगे। एक कटोरी में पानी ले लेंगे थोड़ा सा, उसमें थोड़ा सा ये गुड़ डाल के देखेंगे मेल्ट किया हुआ। और आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट है और इसकी छोटी सी बॉल भी आप बना सकते हैं इस तरह से। तो अभी हमें इसे थोड़ा सा गुड़ को और पकाना है। इसे सॉफ्ट स्टेज कहते हैं। हमें इसे बिल्कुल क्रैकलिंग स्टेज तक लाना है, मतलब कि जब ये बिल्कुल टॉफ़ी की तरह टूटने लग जाएगा तब तक हमें इसे पकाना है।
और ये कुछ सेकंड्स में ही जल्दी पक जाता है। अब हम इसे दोबारा चेक करेंगे। इसे अब हम वापस तोड़ के देखेंगे। ये टूट तो रहा है लेकिन खिंच भी रहा है, तो इसका मतलब अभी ये और पकेगा थोड़ी देर। अभी हम इसे कुछ सेकंड्स के लिए और पकाएंगे। अब हम इसे फिर से तीसरी बार चेक करेंगे। कटोरी में डालेंगे, कुछ सेकंड्स के लिए ठंडा होने देंगे। और ये देखिए, अब ये इस तरह से टूट रहा है आराम से, तो इसका मतलब ये तैयार है बिल्कुल। हमें इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसे ही चाहिए। और ये बड़ा सा पीस मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ, ये देखिए बहुत आसानी से टूट रहा है और ये बिल्कुल तैयार है। अब हम बिल्कुल बिना देर किए इसमें सारी मूंगफली डाल देंगे जो हमने रोस्ट करी थी और इसे जल्दी से मिक्स कर देंगे। और सिलिकॉन स्पैचुला से मिक्स करने में मुश्किल हो रहा है तो मैं ये वुडन का स्पैचुला ले लूँगी इस तरीके से। और इसे अब हम ग्रीस किए हुए चकले पर निकाल लेंगे। आप चाहें तो स्टील की थाली या प्लेट पर भी घी लगा के आप इसे निकाल सकते हैं।
अब हम इसे बेलन से बेल लेंगे और ये काम हम बहुत जल्दी करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये बहुत जल्दी सेट हो जाता है। किनारों से इसे अंदर की तरफ करेंगे और इसके किनारे थोड़े से इवन कर लेंगे। और इसके सेट होने से पहले ही हम इसे इसके ऊपर थोड़े से कट के निशान भी लगाएंगे। जैसे जितना भी साइज़, जितनी भी बड़ी गजक आपको चाहिए आप उतने मार्क इस पर लगा लें। लेकिन इसको करने के लिए आपको थोड़े सा दम लगाना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत हार्ड हो जाता है जल्दी से ही। और इसको मैंने किनारों से भी थोड़ा-थोड़ा काट लिया है, जो भी थोड़े से रफ़ एजेस थे। और आप देख सकते हैं रफ़ एजेस मैंने निकाल लिए हैं। और ये बिल्कुल ठंडा भी हो चुका है, दो मिनट में ही ठंडा हो जाता है। और देखिए हमारी गजक बन करके तैयार है। आप देख सकते हैं देखने में ही कितनी बढ़िया लग रही है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची भी बनी है। ये मैं आपको एक गजक तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही आसानी से टूट रही है। खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में बताएं कि आप और कौन सी गजक देखना चाहते हैं। और अब ये कढ़ाई जिसमें हमने गजक बनाई थी, आप ऐसे कोई भी कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं, एल्युमिनियम, सिल्वर। उसको साफ़ करने का तरीका सबको एक ही रहेगा कि आप इसमें पानी डालें और इसे उबलने के लिए रख देंगे।
और जब पानी थोड़ा सा गर्म होगा तो ये गुड़ अपने आप सारा पानी में मेल्ट हो जाएगा। और आपकी कढ़ाई, ये देखिए पानी गिरा दिया है मैंने और इसको अभी मांजा या धोया नहीं है, बस सिर्फ पानी गिराया है। वो देखिए कढ़ाई कितनी साफ़ हो गई है। तो मैंने आपको आपकी कढ़ाई और इवन आपके बर्तन साफ़ करने का तरीका भी बता दिया। तो अब आप अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई करें और टेंशन बिल्कुल ना लें किसी भी चीज़ की कि बर्तन भी साफ़ करने आसान हो गए अब तो। तो अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching.